बस बहुत हुआ, अब अरमान को सबक सिखाएगी अभिरा, गाल पर मारेगी जोरदार तमाचा। yeh rishta kya kehlata hai में मनीषा सबके सामने फूफासा का असली चेहरा लाने की कोशिश करेगी। वह फूफासा से कहेगी, आपने कहा कि उसका असाइनमेंट अच्छा नहीं था, वो वाइवा में भी अच्छे से जवाब नहीं दे पा रही थी तो आप उसको फेल करके घर वापस आ जाते। आप उसके साथ झगड़े क्यों? दादी सा मनीषा को टोकेंगी। दादी सा कहेंगी, मनीषा, जमाई सा ने कह दिया न कि वो लड़की इस घर में नहीं आएगी तो नहीं आएगी। इसके बाद मनीषा दादी सा को याद दिलाएगी कि माधव भाई सा ने सिर्फ दो दिन का वक्त दिया है। इधर माधव अपनी जिद पर अड़े रहेंगे, उधर अभिरा फेल होने के डर से रोती रहेगी। बड़े पापा अभिरा का हालचाल लेने के लिए उसे फोन करेंगे। हालांकि तभी रूही आ जाएगी। रूही बड़े पापा के सामने हाथ जोड़ेगी और कहेगी कि वह उसके और अरमान के रिश्ते को अपना आशीर्वाद दें। हालांकि बड़े पापा नहीं मानेंगे, वह रूही और अरमान के रिश्ते को अपना आशीर्वाद नहीं देंगे। आखिरकार रोती बिलखती अभिरा को क्रिश चुप करवाएगा। वह अभिरा को कैफे लेकर जाएगा और अपनी पहली सैलरी के आने की खुशी में पार्टी देगा। इत्तेफाकन अरमान और रूही भी उसी कैफे में आ जाएंगे। अभिरा अरमान को देखकर भड़क जाएगी। हालांकि क्रिश की खातिर अरमान और रूही के साथ एक ही टेबल पर बैठने के लिए तैयार हो जाएगी। पेस्ट्री खाने के बाद क्रिश अरमान और रूही के साथ चला जाएगा। वहीं क्रिश के जाने के बाद अभिरा को क्रिश का वॉलेट मिलेगा। अभिरा क्रिश को कॉल भी करेगी, लेकिन उसका कॉल लगेगा नहीं। मुसीबत में फंसेगी अभिरा। अभिरा को याद आएगा कि क्रिश आज रात एक पब में पार्टी करने जाने वाला है। वह क्रिश को उसका वॉलेट देने के लिए उसी पब में जाएगी। हालांकि अभिरा के आने से पहले ही क्रिश वहां से निकल जाएगा। अभिरा क्रिश को ढूंढती रहेगी और इसी बीच पुलिस आ जाएगी। पुलिस को लगेगा कि अन्य लोगों की तरह अभिरा भी इस पब में नशा करने के लिए आई है। वह उसे गिरफ्तार कर लेगी। हालांकि अभिरा पुलिस के सामने अपनी बात बड़े ही अच्छे तरीके से रखेगी, जिसकी वजह से पुलिस उसे छोड़ देगी। न्यूज में अभिरा की गिरफ्तारी की खबर सुनकर अरमान दौड़ते भागते पब पहुंचेगा। वह अभिरा को खरी खोटी सुनाने लगेगा। अभिरा अरमान की बात सुने बिना वहां से जाने की कोशिश करेगी। ऐसे में अरमान उसका हाथ पकड़ लेगा। अभिरा अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करेगी और इसी चक्कर में उसका हाथ अरमान के गाल पर पड़ जाएगा। अभिरा अरमान से कहेगी, तुम यहाँ अभिरा शर्मा को बचाने नहीं, पौदार खानदान के नाम को बचाने आए हो। तुमने देखा कि मैं यहाँ अरेस्ट हो रही हूँ तो तुम मुझे ताना देने और मेरी बेइज्जती का तमाशा देखने आए हो, लेकिन यहाँ आपका ताना सुनने वाला कोई नहीं है। अब मैं न तुम्हारी और न तुम्हारी फैमिली की कोई गलत बात सुनूंगी और न ही सहूंगी।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।